नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि भारतीय टीम लखनऊ में इंग्लैंड के टीम को बुरी तरह पेल कर अब अपने लीग मुकाबला के अगला मुकाबला में श्रीलंका के टीम को बुरी तरह पेल कर सेमीफाइनल में जगह पक्की करने के लिए भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने श्रीलंका के खिलाफ खतरनाक playing 11 का ऐलान कर दिया है और टीम में कई बड़े बदलाव करके सबको चौंका दिया है। जी हाँ दोस्तों, इंग्लैंड के टीम को सौ रनों की बड़ी अंतर से हराकर world cup 2019 के हार का बदला ले लिया है और भारतीय टीम इंग्लैंड के टीम को बीस साल में world Cup में आज तक नहीं हरा पाया था और world Cup 2023 में हराकर इतिहास रच दिया है। और अब भारतीय टीम world Cup में सेमीफाइनल के जगह पक्की करने के लिए सिर्फ एक कदम दूर है और अपना लीग मुकाबला के अगला मुकाबला सोने की लंका यानी कि श्रीलंका को दहन करने के लिए कप्तान रोहित शर्मा ने playing 11 का ऐलान कर दिया है और श्रीलंका के खिलाफ ऐसे ऐसे खतरनाक खिलाड़ी को शामिल कर लिया है जिनके शामिल हो जाने से अब श्रीलंका के खिलाफ जीत सुनिश्चित हो गई है। दोस्तों, आपको बता दें कि world Cup 2023 में भारतीय टीम का शानदार प्रदर्शन जारी है और अब तक लगातार छह जीत के साथ भारतीय टीम पॉइंट टेबल में 12 अंक के साथ पहले स्थान पर कब्जा कर लिया है। लेकिन दोस्तों, world Cup 2023 में पड़ोसी देश श्रीलंका भी अच्छा प्रदर्शन कर रहा है और अभी तक सेमीफाइनल की रेस में बना हुआ है। श्रीलंका टीम ने चार अंक के साथ पॉइंट टेबल में पांचवें नंबर पर, इसलिए दोस्तों श्रीलंका के टीम को बचे हुए सभी मुकाबला हर हाल में जीतना होगा। इसलिए भारत और श्रीलंका के बीच यह मुकाबला कांटे का टक्कर का होने वाला है। इसलिए दोस्तों, कप्तान रोहित शर्मा ने इंग्लैंड के खिलाफ सौ रनों की बड़ी अंतर से जीत के बावजूद भी टीम में कई बड़े बदलाव कर दिए हैं और ऐसे ऐसे खतरनाक भूखे शेरों की एंट्री करा दिए हैं जिनके भारतीय टीम में शामिल हो जाने से भारतीय टीम पहले से और भी ज्यादा मजबूत हो गई है। और भारतीय टीम के playing 11 को देखकर श्रीलंका के कप्तान कुशल मेंडिस सहित पूरी टीम को मैच शुरू होने से पहले ही हार का डर सताने लगा है। तो आइए दोस्तों, श्रीलंका के खिलाफ भारत का playing 11 क्या रहने वाली है बात करते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आप लोगों को बताना चाहूंगा कि यह मुकाबला दो नवंबर दिन गुरुवार को वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में खेला जाना है और इस मुकाबला का टॉस भारतीय समय अनुसार दोपहर एक बजकर तीस मिनट में रखा गया है। वहीं दोस्तों, मैच का पहला गेंद दोपहर दो बजे फेंका जाएगा। श्रीलंका के खिलाफ होने वाले इस महामुकाबले में ओपनिंग बल्लेबाजी की बात की जाए तो कप्तान रोहित शर्मा और शुभमन गिल ही पारी की शुरुआत करते नजर आएंगे। दोस्तों, रोहित शर्मा और शुभमन गिल दोनों ही खिलाड़ी विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम को तेज तर्रार शुरुआत दिलाने के लिए जाने जाते हैं। हालांकि शुभमन गिल पिछले दो मुकाबला से लगातार फेल हो रहे हैं। शुभमन गिल ने भारतीय फैंस को काफी निराश करके रखा है। हालांकि शुभमन गिल बहुत ही खतरनाक बल्लेबाज हैं, वह कभी भी मैच में वापसी कर सकते हैं और बड़े पारी खेलकर भारतीय टीम को जीत दिला सकते हैं। और उम्मीद करते हैं कि श्रीलंका के खिलाफ होने वाले इस मुकाबले में शुभमन गिल के बल्ले से हमें बड़े पारी देखने को मिलेगा। वहीं पिछले मुकाबला में शुभमन गिल के आउट हो जाने के बाद कप्तान रोहित शर्मा ने धमाकेदार अंदाज में पारी खेलते हुए अकेले ही भारतीय टीम के पारी को एक छोर से संभाले रखा था। रोहित शर्मा लगातार हर मैच में विस्फोटक पारियां खेल रहे हैं। वे शुरुआत से ही विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज के लिए प्लेटफॉर्म तैयार कर रहे हैं, जिससे कि मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज आते ही तेजी से रन बना सके।
दोस्तों, रोहित शर्मा अपने बल्ला से तो कमाल कर ही रहे हैं, लेकिन अपने कप्तानी से भी शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं। वर्ल्ड कप में अब तक भारतीय टीम ने अपने सभी छह मैचों में रोहित शर्मा की अच्छी कप्तानी देखने को मिला है, जिससे भारतीय टीम अपनी छह मैचों को जीतने में सफल रहे। उन्होंने अपने गेंदबाजों को सही समय में उपयोग करके विरोधी टीम को कोई भी मौका नहीं दिया है। रोहित शर्मा अपने कप्तानी और बल्लेबाजी दोनों से ही कमाल का प्रदर्शन कर रहे हैं। अब उम्मीद करते हैं कि श्रीलंका के खिलाफ होने वाले इस मुकाबले में कप्तान रोहित शर्मा और शुभमन गिल के साथ मिलकर श्रीलंका के खिलाफ भारतीय टीम को मजबूत शुरुआत दिलाएंगे। वहीं दोस्तों, तीसरे नंबर पर रन मशीन विराट कोहली बल्लेबाजी करते नजर आएंगे। दोस्तों, विराट कोहली इस वर्ल्ड कप में अभी तक बहुत ही खतरनाक फॉर्म में दिखाई दिए हैं। विराट कोहली अब तक वर्ल्ड कप में तीन अर्धशतक और एक शतक की मदद से तीन सौ चौवन रन बना चुके हैं और वर्ल्ड कप में अब तक सभी मैच में भारतीय टीम को जीत दिलाने में अहम भूमिका निभाई है। हालांकि पिछले मुकाबला में इंग्लैंड के खिलाफ विराट कोहली बिना खाता खोले ही लौट गए थे, लेकिन अब विराट कोहली वापसी करते हुए श्रीलंका के खिलाफ शानदार पारी खेलना जारी रखेंगे। वहीं नंबर चार पर रोहित शर्मा ने एक बड़ा बदलाव करते हुए श्रेयस अय्यर को आराम देकर उनकी जगह ईशान किशन को playing 11 में मौका दिए हैं, क्योंकि दोस्तों श्रेयस अय्यर लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। श्रेयस अय्यर अपनी गलतियों को बार बार दोहरा रहे हैं और खराब शॉट खेलकर आउट हो रहे हैं। पिछले मुकाबला में इंग्लैंड के खिलाफ श्रेयस अय्यर को भारतीय टीम को उस संकट से निकालकर अच्छी पारी खेलने की जरूरत थी, लेकिन वह भारतीय टीम को और भी मुश्किल में डालकर आउट हो गए। इस समय भारतीय टीम के सबसे कमजोर कड़ी श्रेयस अय्यर के रूप में दिखाई दे रहे हैं, इसीलिए रोहित शर्मा ने श्रेयस अय्यर को बाहर करके ईशान किशन को playing 11 में शामिल करने का फैसला किया है। दोस्तों, ईशान किशन ओपनिंग के साथ साथ मिडल ऑर्डर में भी शानदार बल्लेबाजी करते हैं। ईशान किशन को जब भी खेलने का मौका मिलता है भारतीय टीम के लिए शानदार प्रदर्शन करते हैं। इन्होंने एशिया कप में मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए शानदार प्रदर्शन किया था और अब श्रीलंका के खिलाफ मुकाबले में ईशान किशन बल्लेबाजी करते नजर आएंगे। वहीं दोस्तों, नंबर पाँच पर रोहित शर्मा ने केएल राहुल को मौका दिया है। दोस्तों, केएल राहुल भी खतरनाक फॉर्म में चल रहे हैं और वे लगातार शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं। केएल राहुल भारतीय टीम को मुश्किल परिस्थितियों से निकालकर हर मैच में रन बना रहे हैं और भारतीय टीम को जीत दिलाने में अहम योगदान दे रहे हैं। केएल राहुल मिडिल ऑर्डर के दूसरे बल्लेबाजी के साथ मिलकर महत्वपूर्ण साझेदारियां कर रहे हैं। ऐसे में एक बार फिर श्रीलंका के खिलाफ केएल राहुल मिडिल ऑर्डर में नंबर पाँच पर खेलते हुए नजर आएंगे। उसके बाद नंबर छह पर रोहित शर्मा ने सूर्य कुमार यादव को फिर से मौका दिए हैं, क्योंकि दोस्तों हार्दिक पांड्या अभी तक फिट नहीं हुए हैं। दोस्तों, सूर्य कुमार यादव की पिछले मैच की पारी को देखते हुए सूर्य कुमार यादव आगे आने वाले वर्ल्ड कप के सभी मुकाबला में खेलते हुए दिखाई देंगे। सूर्य कुमार यादव पिछले मैच में मुश्किल परिस्थितियों में जिस तरह उनचास रनों की पारी खेलकर भारतीय टीम को सम्मानजनक स्कोर तक पहुंचाने के लिए मदद किए, वे काबिले तारीफ हैं। दोस्तों, सूर्य कुमार यादव अब अपनी फॉर्म में लौट चुके हैं और सूर्य कुमार यादव जब अपनी फॉर्म में होते हैं तो छक्के और चौके की बारिश करते हैं। ये अपनी खतरनाक और विस्फोटक बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं और अब सूर्य कुमार यादव श्रीलंका के खिलाफ तूफान मचाते हुए नजर आएंगे। उसके बाद नंबर सात पर रोहित शर्मा ने रविंद्र जडेजा को playing 11 में मौका दिए हैं। दोस्तों, रविंद्र जडेजा ने श्रीलंका के खिलाफ बहुत ही किफायती गेंदबाजी की थी।
उन्होंने सात ओवर की गेंदबाजी में सिर्फ 16 रन दिए और एक महत्वपूर्ण विकेट चटकाए थे। दोस्तों, रविंद्र जडेजा हर मैच में विकेट चटका रहे हैं और उनकी गेंदबाजी में खतरनाक धार देखने को मिल रही है। रविंद्र जडेजा अपने फील्डिंग और बल्लेबाजी से भी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं और अब श्रीलंका के खिलाफ होने वाले मुकाबले में भी रविंद्र जडेजा भारतीय टीम के जीत में अपना महत्वपूर्ण योगदान देने वाले हैं। वहीं नंबर आठ पर कप्तान रोहित शर्मा ने मोहम्मद शमी को playing 11 में शामिल किया है। दोस्तों, मोहम्मद शमी ने वर्ल्ड कप में अब तक केवल दो ही मैच खेले हैं और इन दोनों मैच में विरोधी टीम पर कहर बरपा कर रख दिए हैं। पहले मैच में न्यूजीलैंड के खिलाफ पांच विकेट झटके, फिर इंग्लैंड के खिलाफ पिछले मैच में चार विकेट लेकर इंग्लैंड के पूरी कमर तोड़ दिए। दोस्तों, मोहम्मद शमी इस समय खतरनाक गेंदबाजी कर रहे हैं और शानदार लय में भी चल रहे हैं। शमी ने पिछले दोनों मैच में कुल नौ विकेट लेकर साबित कर दिखा दिया और टीम मैनेजमेंट को बता दिया कि उनको बाहर बैठाना इतना आसान काम नहीं है। मोहम्मद शमी एक एक्सपीरियंस खिलाड़ी है और इसी एक्सपीरियंस के दम पर मोहम्मद शमी गुच्छे में विकेट चटका रहे हैं और अब श्रीलंका के खिलाफ भी मोहम्मद शमी अपना जलवा बिखरते नजर आएंगे। उसके बाद नंबर नौ पर कुलदीप यादव खेलते नजर आएंगे। दोस्तों, कुलदीप यादव इस समय भारतीय टीम के तुर्क का इक्का साबित हो रहे हैं और वे बड़े बड़े बल्लेबाजों को अपने जाल में आसानी से फंसा रहे हैं। कुलदीप यादव लगातार हर मैच में विकेट चटका रहे हैं। वे किसी भी बल्लेबाजों को अपनी फिरकी के जाल में फंसा कर ढेर कर सकते हैं, इसीलिए कुलदीप यादव टीम के लिए लगातार नौवें नंबर पर खेलते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं दोस्तों, दसवें नंबर पर खतरनाक तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह खेलते नजर आएंगे। दोस्तों, जसप्रीत बुमराह काफी एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं। वे भारतीय टीम में तेज गेंदबाजी की रीढ़ की हड्डी माने जाते हैं। जसप्रीत बुमराह अपनी खतरनाक यॉर्कर और स्विंग करते हुए गेंदबाजों से बल्लेबाजों को आसानी से पवेलियन का राह दिखा देते हैं। बुमराह ने पिछले मुकाबले में इंग्लैंड के खिलाफ तीन विकेट झटक कर इंग्लैंड के टीम को बैकफुट पर धकेल दिया था। जसप्रीत बुमराह शुरुआत से ही नई गेंद से विकेट झटक रहे हैं और लास्ट के डेथ ओवर में काफी खतरनाक यॉर्कर गेंद फेंक रहे हैं। जसप्रीत बुमराह इस समय भारतीय टीम के लिए लगातार शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं और काफी कम इकोनॉमी के साथ विकेट चटका रहे हैं और अब श्रीलंका के खिलाफ भी खतरनाक गेंदबाजी करते नजर आने वाले हैं। वहीं ग्यारहवें नंबर पर मोहम्मद सिराज खेलते नजर आने वाले हैं। मोहम्मद सिराज भी खतरनाक गेंदबाज हैं। जब मोहम्मद सिराज का दिन होता है तो वे अकेले ही विरोधी टीम को ढेर कर देते हैं। हालांकि मोहम्मद सिराज उस तरह का प्रदर्शन नहीं कर पा रहे हैं जिस तरह से उन्होंने एशिया कप में धमाल मचाया था। मोहम्मद सिराज की गेंदबाजी काफी साधारण नजर आ रही है और वे काफी महंगे भी साबित हो रहे हैं। और अब देखना होगा कि मोहम्मद सिराज श्रीलंका के खिलाफ किस तरह का प्रदर्शन कर पाते हैं। तो दोस्तों, ये थी श्रीलंका के खिलाफ वर्ल्ड कप में होने वाले मुकाबले के लिए भारत का playing 11 और इस मुकाबला में कौन सा खिलाड़ी भारतीय टीम की तरफ से सबसे ज्यादा विकेट लेगा, कमेंट में अपना राय जरूर बताएं।